दोस्तों अगर आप भी केल राहूल को दुनिया का सबसे खतरनाग बल्लेवाज बानते हैं तो हमारी इस वीडियो को लाइक जरूर कीजेगा दोस्तों केल राहूल के तुफानी शतक पर डीन एलगर ने फेरा है पानी भारती गेंद बाजों की जम कर कुटाई गरते हुए अफ्रीका ने तो अपनी वापसी से टीम इंडिया को मुसीबत के दलदल में फसा दिया लेकिन जस्पीद बुमराह ने अपनी कातिलाना गेंद बाजी से मैच का रुख पलटने की पूरी कोशिश की तो आखरे टीम इंडिया और अफ्रीका की बीच केले जा रहे है पहले टेस्ट के दूसरे दिन ऐसा क्या हुआ कि करोडो क्रिकेट प्रेमियों की आखे फटी की फटी रह गई आखर कैसे बुमराह की घातक गेंद बाजी के बाद भी अफ्रीकी बल्ले बाजों ने भारती गेंद बाजों को दिखाए दिन में तारे, गेंद और बल्ले की बीच हुए जबरदस्थ घमसान की पूरी हाइलाइट तो हम आपको दिखाएंगे लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है कि राहूल एलगर और कोहली में कौन है सबसे बहतरीन बल्लेबास कॉमेंट सिक्षन में कॉमेंट करके ज़रू बताइए दोस्तो, भारत और दक्षन अफरीका पहले टिस्ट मैच में टीम इंडिया ने पहले दिन ही आठ विकेट के नुकसान पर उनसर दशमलो तीन ओवर में 208 रन बना लिये थे दूसरे दिन का खेल शुरू हुआ तब एक बार फिर से महमद सिराज और केल राहूल मैदान पर उद्रे महमद सिराज अफरीकी गेंदबास भी शानदार फॉम में नजर आ रहे थे वहीं महमद सिराज भी आकरामक अंदाज में नजर आ रहे थे भारती टीम के स्कोर को तेजी से आगे बढ़ा रहे थे अफ्रीकी गेंदबाजों का डटकर सामना कर रहे थे और दूसरे दिन राहूल का बल्ला मैदान पर जम करता हाड रहा था वो धीरे धीरे अपने शतक की तरफ बढ़ रहे थे अफ्रीकी गेंदबाजों की ताबर तोड धुनाई कर रहे थे मुहम्मद सिराज के साथ मिलकर राहूल एक अच्छी पार्टनर्शिप की तरब बढ़ रहे थे और टीम इंडिया की स्कोर को धीरे-धीरे आगे बढ़ा रहे थे दूसरे दिन का पहला सेशन टीम इंडिया के नाम नजर आ रहा था देखते ही देखते केल राहूल अपने शतक के बेहत करीब पहुँच गए लेकिन टीम के लिए 6-8 ओबर फेक ने आये कोईटजे ने मुहम्मद सिराज को पवेलियन का रास्ता दिखा दिया और मुहम्मद सिराज 5 रन बनाकर पवेलियन लोट गए वहीं केल राहूल के साथ 43 रनों की पार्टनर्शिप भी तूट गई जिसे देखकर हर कोई हैरान रह गया टीम इंडिया का 9 विकेट 238 रनों पर गिर गया और अब मैदान पर बल्ले बाजी करने के लिए प्रसिद्ध कृष्णा आ गए राहूल ने कोईटजी की अंतिम गेंद पर मिड विकेट के ऊपर खतरनाक छका जड़ कर अपना तूफानी सतक जड़ दिया इसके बाद तो भारती खेमा खड़े होकर केल राहूल के लिए तालिया बजाने लगा राहूल बेहद आक्रामक अंदाज में बल्ले बाजी कर रहे थे और टीम इंडिया के स्कोर को तेजी से आगे बढ़ा रहे थे लेकिन टीम के लिए अर्शठमा ओवर फेक ने आए बर्गर ने अपने ओवर की चौथी गेंद पर केल राहूल को क्लीन बोल्ड कर पवेलियन का रास्ता दिखा दिया राहूल 101 रन बनाकर टीम इंडिया के लिए पवेलियन लौट गए और भारत की पूरी टीम 245 रनों के स्कोर पर आउट हो गई अब इस लक्ष का पीछा करने के लिए मैदान पर इडन मार्करम के साथ इडन एलगर उद्रे वहीं भारत की तरब से पहले ओवर फेक ने आये जश्पीत बुमरा बेहद आकरामक अंदाज में नजर आ रहे थे उनकी गेंदबाजी देखकर अफरीकी ओपनर पूरी तरह से हैरान थे किसी भी बल्लेबास को उनकी गेंद समझ नहीं आ रही थी टीम के लिए चौथा ओवर फेक ने आये मुहमत सिराज ने अपनी कातिलाना गेंद बाजी से पाचवी गेंद पर मारकरम को पवेलिन का रास्ता दिखा दिया और टीम इंडिया को 11 रणों के स्कोर पर पहला विकेट मिल गया अब मैदान पर बल्ले बाजी करने के लिए टोनी दा जॉर्जिया आये अलगर के साथ मिलकर स्कोर को आगे बढ़ा रहे थी लंच ब्रेक तक दोनों बल्ले बाजों ने शांदार बल्ले बाजी करते हुए अपनी टीम के स्कोर को 16 ओवर में 49 रणों तक एक विकेट के नुकसान पर पहुँचा दिया अलगर 29 रण बनाकर बल्ले बाजी कर रहे थे और वहीं पर टोनी 12 रण बनाकर मैदान पर टिके हुए थे लंच के बाद दोनों बल्ले बाज मैदान पर उद्रे बेहद आकरामक अंदाज में नजर आ रहे थे भारती गिन बाजों की जम कर धुनाई कर रहे थे अलगर अपने टीम के लिए तेजी से रन बना रहे थे वहीं टोनी भी उनका भरपूर साथ निभा रहे थे लेकिन अभी भी साउथ अफ्रिका की टीम 183 रन भारत के लक्ष से पीछे थी वहीं दोनों बल्ले बाजों ने अर्धशतक की पार्टनर्शिप भी कर ली और अपने टीम के स्कोर को 20 ओवर में 70 रनों तक पहुचा दिया भारती गिनबाज मैदान पर विकेट लेने के लिए संगर्श कर रहे थे अलगर की बल्ले बाजी देखकर टोनी भी आकरामक अंदाज में नजर आ गए भारती गिनबाजों की जमकर कुटाई कर रहे थे वहीं अलगर अपने अर्धशतक की तरफ बढ़ रहे थे और देखते ही देखते शर्दुल ठाकुर की गेन पर एक खतरनाक सिंगर लेकर अपना अर्धशतक पूरा कर लिया लेकिन जस्प्रीद बुमराह ने 29 में ओवर में टोनी को पवेलियन का रास्ता दिखा कर टीम इंडिया को मैच में शांदार वापसी करा दी इसके बाद भी बुमराह रुकने का नाम नहीं ले रहे थे 31 में ओवर में कीगन पिटर्सन को भी पवेलियन का रास्ता दिखा दिया और टीम इंडिया की मैच में मजबूत पकड़ कर दी अफ्रीका का 113 रनों पर 3 विकेट गिर गया था लेकिन एलगर मैदान पर टिके हुए थे अब उनका साथ देने के लिए मैदान पर डेविड बेंडिलिंगम आ गये इन दोनों बल्लेबाजों ने मिलकर टीम के स्कोर को आगे बढ़ाया एलगर अपने शतक की तरफ धीरे धीरे बढ़ रहे थे वहीं बेडिलिंगम भी रन तेजी से बढ़ा रहे थे इन दोनों बल्लेबाजों ने अपनी टीम के स्कोर को 41 में ओवर में 157 रनों तक 3 विकेट के नुकसान पर पहुँचा दिया वहीं देखते ही देखते एलगर ने अपना तूफानी शतक जड़ दिया और इसके बाद भी एलवर का बल्ला रुखने का नाम नहीं ले रहा था टी ब्रेक के बाद भी ये दोनों बल्लेबाज आकरामक अंदाज में मैदान पर बल्लेबाजी कर रहे थी आपको बदा दें कि इन दोनों खिलाडियों ने मिलकर 100 रनों से अधिक की पार्टनर्शिप पूरी कर ली और अपने टीम के स्कोर को तिरपन ओवरों में 213 रनों तक पहुँचा दिया लेकिन साउथ अफरिका की टीम अभी भी 31 रन पीछे थी तीसरे सेशन में भी अफरीकी बल्लेबाजों का खूब बोल बाला रहा भारती गेंदबाज विकेट की तलाश में थे भारती कप्तान रोहित शर्मा इन दोनों की बल्लेबाजी देखकर हैरान और परिशान हो चुके थे वो भी अपने नए नए गेंदबाजों से गेंदबाजी करवा रहे थे लेकिन विकेट नहीं मिल पा रहा था देखते ही देखते अफरिका के सबसे खतरनाग बल्लेबाज डेविड बेडलिंगम ने भी अपना अर्ध शर्दक जड़ दिया लेकर भार्ती गेंदबाजों ने अन्त में शांदार गेंदबाजी का नजारा दिखाया और अफरिका को एक के वादे कई बड़े जटके दिये और दूसरे दिन के मैच को बराबरी पर लाकर खड़ा कर दिया पूरे दूसरे दिन भी अफ्रिकी गेंद बासों की धजिया उड़ाने पर तुले हुए मुहम्मद सिराज के साथ मिलकर राहूल एक अच्छे पार्टनर्शिप के तरफ बढ़ चुके थे और टीम इंडिया के स्कोर को धीरी धीरी आगे बढ़ा रहे थे दूसरे दिन का पहला सेशन टीम इंडिया के नाम नज़र आ रहा था सेंचूरियन का मैदान केल राहूल को बेहद पसंद है यहाँ पर इनका बला जम कर गरज रहा था वहीं अंदाज इस मैच में केल राहूल का दिखा रहा था टीम के लिए 65 ओवर फेकने आए रबाड़ा की अंतिम गेंद पर केल राहूल ने एक ऐसा श्यांदार जड़ा जड़ा जिसे रेह कर ड्रेसिंग रोम में बैठे विराट कोहली भी उस छक्के पर काफी खुश नज़र आ रहे थे अब मैदान पर बल्लेबासी के लिए प्रसिद्ध कृष्णा आ गया वहीं के अल राहूल 95 रनों पर बल्लेबासी कर रहे थे राहूल को अभी भी शतक बनाने के लिए पांच रनों की जरूरत थे उन्हें जादा से जादा गेंद खेलने की जरूरत थी वरना प्रसिद्ध कृष्णा का विकेट गिरने के बाद राहूल का शतक भी मुश्किल में बढ़ जाएगा प्रसिद्ध कृष्णा ने चतुराई दिखा कर एक बाई रंदोल दिया और स्ट्राइक राहूल के हाथों म लगा राहूल बेहद आक्रामक अंदाज में बल्लेबाजी कर रहे थे और टीम इंडिया के स्कोर को तेजी से आगे बढ़ा रहे थे लेकिन टीम के लिए 68 ओवर फेकने आये बर्गर ने अपने ओवर की चौथी गेंद पर केल राहूल को क्लीन बोल्ड कर पवीलियन का रा वहीं भारत की तरफ से पहले ओवर फेकने आये जस्परेद भुम रहा है और वो बेहद आक्रामक अंदाज में नज़र आ रहे थे उनकी गेंद बाजी देखकर अफरीकी अपनर पूरी तरीके से हैरान थे किसी भी बल्लेबाज को उनकी गेंद समझ ही नहीं आ रही थी अग्म पीछए का नजारा दिखा रहे है और अफिकर को फेसमी में बारती गेंद बाज केंद बंडी देखकर तो यहीं लग रहा था कि भारती गेंद बाजने इंडिया को सेट में वाम्पसी का एक रास्ता दे 거ा